हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में हम बात करेंगे why we use VFD for motor. कि हम VFD को क्यों मोटर के लिए यूज करते हैं, जो कि हमारा इंडस्ट्रियल में जहाँ पर भी आप देखेंगे कहीं कहीं पर बहुत सारा मोटर में हमारा VFD लगा हुआ है। तो VFD क्यों लगाते हैं नॉर्मल नॉर्मल स्टार्टर के बदले और उसका क्या फ़ायदा है, आज इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, पहले तो मैं थोड़ा VFD के बारे में आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स, VFD का मतलब होता है वेरिएबल फ्रीक्वेंसी ड्राइव, मतलब यहाँ पर फ्रीक्वेंसी को हमारा वेरी करके हम हमारा मोटर को चालू करते हैं। ठीक है, उसके बाद VFD के जैसा ही और एक है जिसका नाम है VVFD। VVFD क्या होता है फ्रेंड? VVFD होता है variable voltage variable frequency drive. मतलब यहाँ पर इस ड्राइव में क्या होता है, हम फ्रीक्वेंसी के साथ साथ वोल्टेज को भी वेरी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो था इसका फुल फॉर्म और इसका डिटेल्स। अभी बात करेंगे इसका फ़ायदा क्या होता है। अभी फ्रेंड कई सारा पॉइंट्स मैं आपको बताऊंगा इसका फ़ायदा। तो फ्रेंड्स, एक का पहला पॉइंट होता है स्पीड। स्पीड की वजह से हमारा स्पीड कंट्रोल, मतलब स्पीड को कंट्रोल करने के लिए हम VFD को यूज़ करते हैं। तो VFD से हमारा स्पीड कैसे कंट्रोल होता है, तो फ्रेंड देखिए यहाँ पर स्पीड क्या होता है। स्पीड होता है जो सिंक्रोनाइज स्पीड होता है उसका होता है एन एस, और इसका फार्मूला होता है one twenty F divided by P. तो इसका मतलब यह है अगर हमको स्पीड को वेरी करना है तो इसके लिए हमको पोल को चेंज करना पड़ेगा, या पोल को वेरी करना पड़ेगा, या तो हम फ्रीक्वेंसी को वेरी कर सकते हैं। लेकिन हमारा क्या होता है ना, पोल को वेरी करना इतना आसान नहीं होता है, इसलिए बहुत ईजिली हम फ्रीक्वेंसी को वेरी करते हैं। पॉइंट होता है पावर फैक्टर को इंक्रीज करने के लिए। पावर फैक्टर को इंक्रीज करने के ये बहुत सारा फायदा होता है कि जैसे कि हमारा बिजली का बिल भी कम हो सकता है, क्योंकि अगर पावर फैक्टर लेगिंग होगा तो इसके वजह से बहुत सारा लॉसेस होगा, और लॉसेस के बदले से हमारा क्या होगा ना, बिजली का बिल ज़्यादा आ सकता है। ठीक है, और हमारा इक्विपमेंट भी आसानी से मतलब ईजिली काम नहीं कर रहे हैं। तो आप सबको पता है कि जो हमारा मोटर होता है इसमें इंडक्टिव कॉइल, जो मोटर में हमारा इंडक्टिव कॉइल रहता है, और इंडक्टिव कॉइल के वजह से हमारा जो पावर फैक्टर होता है वो लेगिंग हो जाता है। तो पावर फैक्टर को VFD के वजह से ही हमारा VFD के यूज करके हम उसको पावर फैक्टर को इंक्रीज कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं, इसके लिए आपको VFD क्या है इसके बारे में जानना जरूरी है। तो ओवरऑल तो मैं थोड़ा सा बता दूंगा, लेकिन अगर VFD के डिटेल्स वीडियो जानना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप वहाँ से देख लीजिए। ठीक है, तो फ्रेंड हमारा जो VFD होता है वो कैसे काम करता है। VFD मेनली हम VFD को एसी सप्लाई देते हैं, तो एसी से ये VFD क्या करता है ना, डीसी को कन्वर्ट करता है। डीसी में कन्वर्ट करने के लिए, डीसी को फिल्टर करने के लिए बहुत सारा कैपेसिटर लगता है। फिर वो क्या होता है ना, वो डीसी से एसी को कन्वर्ट करने के बाद ही वो हमारा यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इसके वजह से क्या होना है, जो डीसी होता है ना VFD, डीसी में जब हम वोल्टेज मतलब डीसी में यूज करेंगे या डीसी को फिल्टरिंग करेंगे तभी क्या होगा ना, बहुत सारा कैपेसिटर रहता है। तो कैपेसिटर का काम क्या होता है दोस्त फ्रेंड, कैपेसिटर का काम क्या होता है कि पावर को स्टोरेज करेगा, चार्ज को, और पावर फैक्टर को इंक्रीज करेगा। तो इसी वजह से यहाँ पर पावर फैक्टर भी इंक्रीज होता है। तो फ्रेंड हमारा तीसरा पॉइंट होता है मैकेनिकल जॉक। मैकेनिकल जॉक क्या होता है, जैसे कि आप सोचिए ये एक आ, मोटर है, मोटर के साथ कुछ इंस्ट्रूमेंट हमारा यहाँ पर क्या हुआ है ना, जो कपलिंग हुआ है। तो अगर हमारा मोटर कंटिन्यूसली चलता रहेगा तो कुछ प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर हम मोटर को बंद करेंगे या फिर इसको स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट करने के टाइम मोटर का जो एक्सेलेरेशन टाइम और जब बंद करेंगे उसका जब डी एक्सेलेरेशन टाइम, ये क्या होना बहुत सडनली होता है। तो इसके लिए ये थोड़ा एक्सेलेरेशन और डी एक्सेलेरेशन टाइम थोड़ा बढ़ा देगा, जिसकी वजह से मोटर क्या करना आहिस्ता आहिस्ता बंद होगा और आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट होगा। इसी वजह से जो मैकेनिकल इक्विपमेंट जो भी लगा होता है उसे जक जक मतलब धक्का, धक्का की वजह से खराब नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए भी हमारा VFD को यूज़ किया जाता है, क्योंकि VFD हमारा स्पीड कंट्रोल करता है। उसके साथ साथ वही एक्सेलेरेशन और डी एक्सेलेरेशन की भी रखता है, मतलब आसानी से करता है, जिसका वजह से हमारा मोटर के साथ लगा हुआ मैकेनिकल इंस्ट्रूमेंट को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, ठीक है। ये था तीसरा पॉइंट। फिर हमारा चौथा पॉइंट होता है वो होता है स्टार्टिंग करंट। हम सबको पता है जो मोटर जब स्टैंड स्टिल मतलब स्थिर रहता है तभी उसको स्टार्ट करने के लिए एक्स्ट्रा फोर्स चाहिए और जो एक्स्ट्रा टर्क्यू चाहिए, मतलब हाई स्टार्टिंग टर्क्यू चाहिए। तो हाई स्टार्टिंग टर्क्यू चाहिए, इसके वजह से ये क्या होना हाई स्टार्टिंग करंट भी चाहिए। हाई स्टार्टिंग टर्क्यू के लिए हमारा हाई स्टार्टिंग करंट होना जरूरी है। यहाँ पर जब हमारा मोटर स्टार्ट होता है वो हमारा नॉर्मल करंट से तीन से पाँच गुना, तीन से पाँच गुना ज़्यादा करंट क्रिएट करता है, क्योंकि हमारा हाई स्टार्टिंग टर्क्यू चाहिए। लेकिन ये जो स्टार्टिंग करंट अगर ये कंटिन्यूसली रहेगा तो क्या होगा, उसके वजह से हमारा मोटर डैमेज हो जाता है। इसलिए ये जो VFD के यूज़ से ही हमारा ये जो स्टार्टिंग करंट को हमारा नॉर्मल टाइम में जब नॉर्मल ऑपरेशन चलेगा उसमें टाइम में नॉर्मल करंट में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये था चौथा पॉइंट। इसके बाद पांचवा पॉइंट फ्रेंड, जो पांचवा पॉइंट होता है वो होता है रिक्वायर्ड टाइम सेटिंग। मतलब हम अगर चाहें तो किसी मोटर को थोड़ा सा स्टार्ट करके थोड़ा बंद कर देंगे, या दस मिनट के बाद स्टार्ट करेंगे, या दस मिनट चालू होने के बाद बंद करेंगे, जो भी हमारा रिक्वायर्ड टाइम होता है उसका सेटिंग करने के लिए हमारा VFD में ऑप्शन रहता है, बाकी, बाकी किसी में नहीं रहता है जो हमारा नॉर्मल स्टार्ट है, ठीक है। ये था पांचवा पॉइंट। जो हमारा छठवीं और आखिरी पॉइंट होता है वो सेफ्टी के रिगार्डिंग होता है। तो जो हमारा VFD रखेंगे या VFD लगाएंगे किसी भी मोटर को स्टार्ट करने के लिए, वहाँ पर क्या क्या सेफ्टी पॉइंट भी कवर होगा। तो इसके लिए हमारा पहला होता है टू फेजिंग। अगर किसी भी मोटर से एक फेज को फेल हो जाए, मतलब एक फेज कहाँ से कट जाए, तो टू फेजिंग होने की वजह से हमारा मोटर जलने से चांसेस ज़्यादा होता है और बर्न हो जाता है। इसी वजह से कभी अगर टू फेजिंग हो जाता है तो ये क्या करता है, ये हमारा VFD तुरंत ही हमारा जो मोटर होता है उसको बंद कर देता है, ठीक है। ये तो पहला है। तो दूसरा है शॉर्ट सर्किट। अगर मोटर के अंदर कहीं पर भी कुछ शॉर्ट सर्किट हो जाए तो ये क्या करेगा, ये भी तभी भी हमारा मोटर को बंद कर देता है। इसके वजह से हमारा मोटर के साथ साथ ह्यूमन का जो सेफ्टी होता है वो भी आ जाता है। उसके बाद ओवरलोड। ओवरलोड मतलब ये होता है फ्रेंड कि हमारा मोटर में जितना जो लोड चाहिए उससे अगर ज़्यादा लोड हो जाएगा तो क्या होगा, मोटर ज़्यादा टाइम नहीं चलेगा, वो जल जाएगा और बर्न हो जाएगा। इसी वजह से ओवरलोड होने पर भी ये VFD हमारा मोटर को बंद कर देता है। उसके बाद हमारा चौथा चौथा होता है फ़ेज़ अनबैलेंस। फ़ेज़ अनबैलेंस क्या होता है, जो हमारा मोटर में तीन तीन फ़ेज़ रहता है तो तीन में से अगर तीन फ़ेज़ में अलग अलग कुछ हो जाएगा, मतलब अलग अलग वोल्टेज आ जाएगा, तभी भी क्या करेगा, तो ये जो फ़ेज़ होना, ये फ़ेज़ जो मोटर को ये VFD बंद कर देगा।
ठीक है। तो पांचवी होता है हमारा ईयर फॉल्ट। ईयर फॉल्ट अगर हमारा जो मोटर में जो अर्थिंग है या हमारा जो सर्किट है, सर्किट जो हमारा इंडक्टिव सर्किट है वो अगर कहाँ से कट के अर्थ में लग गया तो इस वजह से क्या होना, अर्थ फॉल्ट आ जाएगा। तो उसी उसी चांसेस में भी ये हमारा मोटर को बंद कर देता है। और जो छः नंबर आखिरी पॉइंट है, छः नंबर का छः नंबर पॉइंट ये है कि इन सारे चीज़ों के वजह से हमारा मोटर का लाइफ बढ़ जाता है, इसी वजह से भी हम VFD को यूज़ करते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड ये था हमारा VFD के बारे में डिटेल, ये हम VFD को क्यों यूज़ करते हैं। सो फ्रेंड मुझे लगता है कि मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ सब्सक्राइब का साइड में रहने वाला बेल का आइकन को दबा के ऑल को सिलेक्शन कीजिए, ताकि मेरे आगे आने वाला इस सारे वीडियो का और आगे आने वाला और शायद बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। Thank you.